बिहार कोट में शराब पीने और बेचने के खिलाफ एक ऐसा फैसला आया है जिसमें शराब बेचने या उसका उबभोग करने पर जमानत की शर्त रखी गई है अगर आप शराब बंदी के राचे बिहार में रहते हैं और आप शराब पीते या बेचते वे गिरफतार हुए हैं तो पटना है कोट ने जमानत का नया नुसका दिया है आपको बता दे कि कोट की तरफ से आया आदेश में कहा गया है कि शराब बरामद होने के हिसाब से राशी जमा कराने की सहमती देने वाले अभ्युक्तों को रिहा कर दिया जाएगा लेकिन आरोपियों को ये पैसा PM केर्स फंड में जमा करना होगा पटना है कोट में नियाधिश अंजनी कुमार शरन ने शनिवार को एक नहीं बलकि शराब बंदी से सम्मनित कई मामलों में ये फैसला दिया और एक अनुमान मताबिक PM केर्स फंड में कम से कम तीन लाख रुपे जमा होए कोरोना का रोकने के लिए देश परें रागू लॉक्टाउन के समय शराब बंदी के मामलों में पटना है कोट नहीं फैसला दिया है कोर्ट ने निश्री आदालत को आदेश दिया कि किसी आरोपी की जमानत याची का तभी सुईकार किये जाए जब वो PM केर्स फंड में जमा की गई राशी की रसी दिखाए कोट के इस फैसले पर किसी आरोपी ने जमानत की इस सर्थ पर अपना विरोध नहीं जताया है जानकारे के लिए आपको बता दे किस से पहले भी पटना है कोट ने एक बिल्लर को फर्जी बारे के मामले में इस शर्थ पर जमानत दी थी कि वो कोरोना पीड़ेतों की सिवा करेंगे चोईता चान के साथ इपाकोमार की रिपोर्ट पंजाबकेसी.com यदि आपे वीडियो फेस्बूक पर देख रहे हैं तो खिर पापेज को लाइक कीजिए यदि आपे वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो खिर पापेज चानलों को सब्सक्राइब करें और बेल आकर को दोबार ना भोले तक कोई नोटिफिकेशन मिसना हो